हेलो एवरीवन, चैत्र नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो चलिए आज नवरात्रि का पहला दिन है तो देखिए क्या बनाते हैं। तो आज मैंने बनाया साबूदाने के वड़े और ये झंडे वाली चाट करारी। चलिए इस सुपर टेस्टी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने इस मेज़रमेंट से ना एक कटोरी साबूदाना लिया है। साबूदाने को दो पानी से अच्छी तरीके से धो लूँगी, जो इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पाउडर वगैरह है ना वो निकल जाएगा। दो अब इसे ना पंद्रह से बीस मिनट तक भिगो के रख देंगे। तब तक हम बाकी तैयारी करते हैं। तो ये मैंने हरी मिर्च को बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है ताकि ना थोड़ा सा चटपटा स्वाद आए और धनिया को भी बिल्कुल बारीक काट लिया है। ये पीनट है मूंगफली के दाने, इसे भी मैं बिल्कुल रोस्टेड कर लूँगी। इसे चार से पाँच मिनट में आप बिल्कुल करारे बना के सकते हैं। तो इस तरीके से ना जब तक ये करारे हो जाएँगे ना तो इसका कलर चेंज होने लग जाएगा। इस तरीके से मैं सारे पीनट को भून लूँगी। भूनने के बाद इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। इधर मैंने बॉयल आलू लिए हैं। बॉयल आलू को मैं इस तरीके से घिस लूँगी ताकि इसके लम्स ना रहे और जो भी हम टिक्की का शेप देना वो बिल्कुल परफेक्ट हो। तो देखिए सारे आलू इस तरीके से घिस कर तैयार हो चुके हैं। तो इधर पीनट भी अच्छी तरीके से ठंडे हो चुके हैं। तो मिक्सी जार लेंगे, मिक्सी जार में सारे पीनट को डालकर बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लेंगे। दरदरा भी कर सकते हैं, पर बच्चों को खाना हो ना तो आप बिल्कुल बारीक बना लीजिएगा। इस तरीके से देखिए बॉयल आलू लेंगे और पीनट के दाने लेंगे जो हमने बिल्कुल इस तरीके से मिक्सी में पीस लिए थे। और ये देखिए साबूदाना बिल्कुल अच्छी तरीके से इस तरीके से फूल चुका है। तो इसे पानी में सारा पानी एक्स्ट्रा हम निकाल लेंगे। तो सारे पानी निकालने के बाद इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे, जिससे बिल्कुल ये बिल्कुल अच्छी तरीके से क्रिस्पीनेस के साथ पकेंगे। इसे डालने के बाद ये सेंधा नमक है वर्त वाला, टेस्ट के अकॉर्डिंग एक चौथाई चम्मच जीरा लेंगे और एक चौथाई चम्मच इसमें काली मिर्च लेंगे और खूब सारा हरा धनिया और बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, इन सभी को डालकर इसका अच्छा एक पेस्ट बिल्कुल स्मूथ सा डो बना लेंगे। जितना हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ना तो जो साबूदाने के ये पीसीज है ना वो अच्छी तरीके से आलू में स्टफ़ में बिल्कुल परफेक्ट हो जाएँगे। तो ये देखिए स्टफिंग हमारी बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। अब इसमें ये थोड़ा थोड़ा तेल लगाएँगे हथेली पर और जो भी शेप देना चाहे आप बड़ों का वो दे दीजिएगा। तो इस तरीके से देखिए तेल लगाने के बाद मैं छोटे छोटे इस तरीके से शेप टिक्की जैसे बना लूँगी। इसी तरीके से सारे शेप बनकर हमारे तैयार है। तो ये मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तो एक एक करके सारे मैं साबूदाने वड़े को डाल दूँगी। और जब इसे डालेंगे ना तो गैस का फ्लेम हम हाई रखेंगे। जब दोनों तरफ से अच्छी तरीके से सिक जाए तो गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे और इसे क्रिस्पीनेस के साथ पकाएंगे। जब इसका तरीके का इसका कलर हो जाए तो इसे हम इस तरीके से निकाल लेंगे। इसी तरीके से बाकी बचे बड़े हैं ना, उसको भी मैं तल लूँगी। वही मेथड है, कोई अलग मेथड नहीं है। जैसे ही हम डाल रहे हैं ना, तो देखिए तेल इतना गर्म है ना कि डालते के साथ ही फ्राई होने लग जा रहे हैं। तो जब दोनों तरफ से ये अच्छी तरीके से इस तरीके से कलर आ जाए तो गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसी तरीके से पकाएंगे। ये बड़े इतने स्वादिष्ट होते हैं ना कि इसमें आप दही के साथ खाइए, चटनी के साथ खाइए, टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। कलर इस तरीके से आ जाए तो एक एक करके सभी वड़ों को हम निकाल लेंगे। तो ये हमारे सुपर टेस्टी नवरात्रि स्पेशल साबूदाने के वड़े बनकर तैयार है। टाइम भी नहीं लगा और झटपट बनकर तैयार हो गया। तो इसे ग्रीन चटनी के साथ सर्व कीजिए या दही के साथ खाइए, वो आपकी मर्जी है। देखिए कितने करारे लग रहे हैं और देखने में भी कितने क्रिस्पी। इधर हम दूसरे चाट की तैयारी करते हैं। तो धनिया की पत्ती ली है, दो हरी मिर्च, सेंधा नमक, एक चौथाई चम्मच जीरा और नींबू का रस डाल देंगे। अब भी बिल्कुल स्मूथ सी एक चटनी बना लेंगे। ये देखिए चटनी बनकर तैयार है, बाउल में ले लेंगे और हमारी चाट की चटनी बनकर तैयार है। बॉयल आलू को मैंने इकट्ठे ही बॉयल कर लिया था, तो एक पंथ दो काज हो गया। जैसे हमारे साबूदाने के वड़े में आलू यूज़ हो गया और ये चाट बनाने में भी। तो आलू के मैं इस तरीके के पीसेस कर लूँगी। जब भी मैं झंडे वाले जाती थी ना, मेरे हस्बैंड को और मुझे ये वाली चाट बहुत ही पसंद आती थी। मैं दर्शन करने के बाद ये वाली चाट ज़रूर खाती थी। तो इस तरीके से मैं सारे आलू को पीसेस कर लूँगी। तो आज वही चाट बनाएंगे जो झंडे वाले की याद दिला देगा। घर बैठे ही आप झंडे वाली चाट का एंजॉय कर सकते हैं इस तरीके से बनाकर। कढ़ाई में ऑलरेडी तेल इतना ठंडा नहीं हुआ था तो मैंने इसे गर्म होने के लिए दोबारा रख दिया था। तो सारे पीसेस को मैं इस तरीके से गर्म होने के तलने के लिए रख दूँगी। तो जब हम आलू डालेंगे ना तो बहुत ही जल्दी क्रिस्पीनेस के साथ ही पक जाते हैं, टाइम भी नहीं लगता, चार दो या तीन मिनट में ही ना इस तरीके के कलर आ जाता है। इसे कंटिन्यू हम इस तरीके से हिला हिला के जब इसका गोल्डन कलर कर लेंगे ना तो बहुत ही करारे वाले चाट बनेंगे। जब आलू का कलर कुछ इस तरीके का हो जाए तो इसे हम निकाल लेंगे। देखिए देखने में कितने क्रिस्पीनेस लग रहे हैं। और जब ये वाली चाट आप बनाकर खाएंगे ना घर में, नवरात्रों का टाइम चल रहा है तो बाहर की चीज़ें हम खा नहीं सकते और जाना खाना भी हमें थोड़ा चटपटा है, तो आप इस तरीके से चाट घर पे बनाइए और इन्जॉय कीजिए। और ये चाट बनाने में सिर्फ पाँच से दस मिनट ही लगेंगे और इतने टेस्टी बनते हैं ना कि बाहर के चाट खाना ही भूल जाएंगे। इसे भी मैं इस तरीके से देखिए सारे आलू को मैं इसी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लूँगी। तो इसे भी मैं निकाल लेती हूँ। इस तरीके से सारे जो आलू है ना, हम फ्राई कर लेंगे। टाइम भी नहीं लगेगा और बहुत ही इंस्टेंट बनकर तैयार हो जाएगा। आलू हमारे फ्राई हो चुके हैं। तो अब इसमें भुना हुआ जीरा, काली मिर्च और धनिए की जो चटनी हमने तैयार की थी ना, वो डाल देंगे। और ऊपर से खट्टा स्वाद देने के लिए नींबू का रस, नींबू के रस के बिना तो कोई चाट अधूरी है। इस तरीके से सारे मैं चाट को मिला दूँगी। मिलाने के बाद थोड़ा सा ये स्ट्रीट स्टाइल करते हैं इस तरीके से। आपको ज़्यादा थोड़ा सा नमक खाना पसंद है तो इसमें थोड़ा सा मैं और सेंधा नमक डाल दे रही हूँ, इसे भी मैं फिर से मिला दूँगी। तो ये हमारा सुपर टेस्टी झंडे वाला चाट बनकर तैयार है ऊपर से और मैं नींबू डाल देती हूँ इससे, जिससे खट्टापन और ज़्यादा लगे। तो इन्जॉय it.